कैश कांड मामले में jharkhand congress के तीन विधायकों को 31 जुलाई को पार्टी की ओर से निलंबित किया गया था। इसके बाद तीनों विधायक लगातार आलाकमान से मुलाकात करते हुए नजर आ रहे थे। इसी मसले पर बात करने के लिए इस वक्त हमारे साथ मौजूद है कोलेबिरा विधायक Naman Bixal Kongari. बातचीत करते हैं कि निलंबन वापसी को लेकर आप लोगों ने कई बार आलाकमान से मुलाकात किया, jharkhand प्रभारी अविनाश पांडे से भी आप लोगों ने मुलाकात किया, क्या कुछ उधर से बातें आई है, आखिर निलंबन वापसी को लेकर क्या कुछ चर्चाएं हुई है आने वाले समय के लिए?
हम लोगों ने कई दौर में बातें किए हैं, यहाँ तक कि प्रदेश स्तर में भी हमने हमारे प्रदेश प्रभारी और हमारे प्रदेश अध्यक्ष जी से हम लोगों ने अपनी बातों को लेकर उनसे मिले थे। राष्ट्रीय स्तर पर भी हमारे के सी वेणुगोपाल जी से, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष से भी हम लोगों ने मिला था। चूँकि मार्च माह में ही हमारा हम पर जो लगा आरोप रांची हाई कोर्ट ने खारिज कर दिया था एफआईआर को ही, उसके बाद हम लोगों ने मिला और संतुष्ट भी हुए सबको और हमें आश्वासन भी मिला कि आप लोग संगठन के लिए काम कीजिए। और उसके बाद हम लोगों ने पूरे संगठन के लिए पूरा समय दिया, चार माह, और पार्टी की मजबूती और आम जन तक समस्या से जुड़े हुए हर मुद्दों पर हम लोगों ने बढ़ चढ़ कर काम किया और आज हमारा क्षेत्र बहुत मजबूत स्थिति में है। विधानसभा ही नहीं, हम लोगों ने पूरे लोकसभा क्षेत्र में भी काम किया और संगठन की मजबूती के लिए और लोकसभा को अपने पाले में करने के लिए भी हम लोगों ने प्रयास किया और आज मेरे खूंटी लोकसभा में बहुत अच्छा माहौल बना हुआ है। हम दावे के साथ कह सकते हैं कि इस बार हमारे गठबंधन के पाले में खूंटी लोकसभा का सीट निश्चित तौर पर आएगा।
होली से पहले आप लोगों को सौगात मिली थी, jharkhand हाई कोर्ट ने जीरो एफआईआर को रद्द किया था। उसके बाद तीनों ही विधायक काफ़ी खुश थे। तीनों ही विधायक से मैंने खुद बातचीत की थी, तो आपका स्पष्ट रूप से कहना था कि अब हमें पार्टी की ओर से निलंबन जो वापसी को लेकर बातचीत हो रही थी वो जल्द हो जाएगा। तो क्या आप लोगों को क्या लग रहा है, पेच कहाँ फंस रही है, आखिर अब तक क्यों नहीं कुछ पहल हो रही है?
हम इसी लाइन पे हम लोग फिर दोबारा पहल नहीं कर पाए, क्योंकि हमें स्पष्ट निर्देश था कि आप अपने क्षेत्र में संगठन के लिए और आम जनता के लिए काम कीजिए और हम सबों का ध्यान वहीं पर रहा और हम लोगों ने वहीं काम किया और आज हमारा क्षेत्र बहुत मजबूत स्थिति में और पार्टी भी बहुत मजबूत स्थिति में है और निलंबन वापसी तो निश्चित होना है, चूँकि केस हमारा खारिज हो चुका है। अब सिर्फ हम तीनों को आपस में बैठ के फिर से अंतिम पहल करने की आवश्यकता है, जो क्षेत्र के कामों को लेकर, संगठन के कामों को लेकर हम व्यस्त थे। अब खेती बाड़ी का समय आ गया है, अब मतदाताओं में भी अपने कामों को लेकर सब व्यस्त हो गए हैं। अब अभी अच्छा अवसर है आलाकमान से और उच्च पदाधिकारियों से मिलकर निलंबन वापसी के लिए हम मिलेंगे और उम्मीद है बहुत जल्द निलंबन मुक्त हमें कर दिया जाएगा।
क्षेत्र को लेकर आप प्रमुखता से अपनी बातों को रखते हैं, साथ ही साथ आदिवासियों की जितनी भी मुद्दे रहते हैं आप उसको अपनी आवाज़ सरकार तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं, चाहे वो यूसीसी का मुद्दा हो या फिर आदिवासियों का अन्य मुद्दा हो। यूसीसी का मुद्दा आप देख रहे हैं किस तरीके से आदिवासी समुदाय के लोग सड़क पर उतरकर आंदोलन कर रहे हैं। क्या लगता है इससे जितनी भी आदिवासियों की संस्कृति है वो नष्ट हो जाएगी? क्या आपको लगता है अगर ये लागू हो जाता है तो?
यूसीसी के बारे में अभी चर्चाएं हैं, लेकिन मुझे यूसीसी को लेके करीब डेढ़ साल पहले ही संदेह हो गया था, जब एक आदिवासी महिला जो गैर आदिवासी में विवाह हुई थी, उरांव जनजाति की थी वह, और सुप्रीम कोर्ट में केस ले गई थी और हमारे कस्टमरी लॉ के खिलाफ उनके पक्ष में फैसला आ गया था कि उरांव जनजाति के पैतृक संपत्ति पर इसको हक दिया जाए। उसके बाद पिछला साल नवंबर माह में सुप्रीम कोर्ट ने उसी जजमेंट के आधार पर सेंट्रल गवर्नमेंट को एक निर्देश जारी किया कि आप आदिवासी महिलाओं को हिंदू उत्तराधिकार कानून का लाभ दीजिए, इसके लिए कानून बनाइए। और उसी समय दिसंबर माह के आसपास से ही यूसीसी के बारे में चर्चाएं होने लगी और दो माह पहले मानसून सत्र में इसे लाने के बाद अखबारों में आया था और इस पर मैं लगातार नज़र रख रहा था। धीरे धीरे स्टेज बाय स्टेज ये लोग बढ़ रहे थे और अंत में हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी का बयान आता है कि एक परिवार में दो कानून नहीं हो सकता है, यूसीसी ज़रूरी है। यूसीसी के बारे में बता देना चाहूँगा, हमारा आदिवासी समुदाय कस्टमरी लॉ से चलता है। विवाह, जमीन संबंधी अधिकारें और भी सक्सेशन से संबंधित अधिकारी, ये सारी चीज़ें अन्य समुदायों से हमारा भिन्न है। और हमारा समुदाय पारिवारिक परिवारवाद पर विश्वास नहीं करते, बल्कि सामूहिकता पर विश्वास करता है। हम आदिवासियों में हर चीज़ हमारा सामूहिक अधिकार होता है। ज़मीन पर हमारा सामूहिक अधिकार है, जंगल पर हमारा सामूहिक अधिकार है और सामाजिक सारी निर्णय हम सामूहिक होकर निर्णय लेते हैं। हमारे आदिवासी समाज में एकल या परिवारवाद पर हम विश्वास नहीं रखते।
लोकसभा चुनाव को लेकर भी सभी राजनीतिक दलों में तैयारियां शुरू हो गई है। आज विपक्षी एकता मजबूती को लेकर बेंगलुरु में बैठक रखी गई है। क्या लगता है इससे लोकसभा चुनाव में कोई असर देखने को मिलेगा? क्योंकि लगातार भारतीय जनता पार्टी सवाल खड़े कर रही, उनका कहना है सारे भ्रष्ट जो नेता है वो एक मंच पर है, इससे आने वाले समय में कोई असर नहीं दिखेगा। क्या लगता है आपको?
आज पूरा देश एकमत है और बहुत मजबूत परिस्थिति में है विपक्ष। मैं बता देना चाहूँगा, जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी ने एक एक मुद्दों पर देश को कमज़ोर करने का कोशिश किया, महंगाई बढ़ाई, महंगाई के रास्ते से भी आम जनता को लूटने का काम किया, पूंजीपतियों को देश की संस्थाओं को बेचा गया, उस रास्ते से भी देश को आर्थिक रूप से कमज़ोर कर पूंजीपतियों को मजबूत बनाया गया, रोजगार छीनने का काम किया गया। आज हम देख रहे हैं सामाजिक एकता यूसीसी लाकर इसे भी कमज़ोर करने का प्रयास किया जा रहा है और आदिवासियों के कब्जे में जो ज़मीन है उस ज़मीन को छीनने के लिए कई षड्यंत्र रचे जा रहे हैं ताकि खनिज संपदा को पूंजीपतियों को दिया जा सके और पूंजीपतियों को मजबूत कर देश को आर्थिक रूप से कमज़ोर कर देश को गुलाम बनाया जाए, ये साजिश रचा जा रहा है और इस बात को हम आम जनता तक पहुंचाने में सक्षम है। देखिएगा 2024 भाजपा का कमज़ोर भवन पूरी तरह से धराशायी हो जाएगा और हमारी विचारधारा का सरकार इस बार 24 में बहुत मजबूती से खड़ा होने वाला है।
तो बाइस्कोप के सारे सवालों का Naman Bixal Kongari ने बेबाकी से अपनी बातों को यहाँ पर रखा है। इनका स्पष्ट रूप से कहना है कि जो आज विपक्षी एकता मजबूती को लेकर बेंगलुरु में बैठक रखी गई है उसका असर आने वाले समय में जरूर देखने को मिलेगा। फिलहाल मुझे दे इजाजत, सहयोगी के साथ करिश्मा सिन्हा, न्यूज़ बाइस्कोप, रांची।
एमिटी यूनिवर्सिटी का पटना और रांची कैंपस पिछले कई सालों से लगातार शिक्षा के क्षेत्र में अनमैच्ड एक्सीलेंस प्रदान कर रही है। यूनिवर्सिटी रिसर्च एंड इनोवेशन के कल्चर को बढ़ावा देती है। यही कारण है कि यहाँ के शिक्षकों और छात्रों ने मिलकर अब तक 700 से ज्यादा रिसर्च पेपर और 30 से ज्यादा पेटेंट फाइल किए हैं। यही नहीं, यहाँ के फैकल्टीज और स्टूडेंट ने 50 से अधिक किताबें पब्लिश की हैं। यूनिवर्सिटी के दोनों ही कैंपस में स्टूडेंट को कॉर्पोरेट प्लेसमेंट प्रोसेस को क्रैक करने के लिए ट्रेनिंग दी जाती है और इसलिए एमिटी यूनिवर्सिटी अपनी स्थापना से ही देश विदेश के कई जानी मानी मल्टीनेशनल कंपनीज जैसे Amazon, Accenture, JP Morgan, JPT, TCS, Wipro, ITC, Federal Bank, Hindustan Unilever जैसे 180 रेप्यूटेड कंपनीज के लिए रिक्रूटमेंट की प्रेफर्ड चॉइस बन गई है। यही वजह है कि आयुष कुमार को जेपीटी कंपनी लिमिटेड में 24 लाख, जान निसार अख्तर को अमेजॉन से 30 लाख और देव नरूला को ह्यूमन होल्डिंग कंपनी लिमिटेड में चवालीस दशमलव पांच लाख का पैकेज मिला। वहीं सुमन गुप्ता को पैलो ऑल्टो में मिले सैंतालीस लाख के हाईएस्ट पैकेज से यूनिवर्सिटी ने बिहार और झारखंड में एक नया रिकॉर्ड कायम किया है।